अस्सलाम वालेकुम। In this lesson we are going to learn के text tool, shape tool और दोनों सिलेक्शन टूल्स हमें अपने कोटेशन डिज़ाइन में किस तरह से असिस्ट कर सकते हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने फ़ाइल क्रिएट कर ली होगी और इसके अलावा अपनी एक कस्टम वर्क स्पेस भी सेट कर ली होगी। So let's have a look कि ये चारों टूल्स हमें किस तरह से असिस्ट कर सकते हैं। तो अगर मैं लेफ़्ट साइड के पैनल में देखूं, यहाँ से मैं text tool पे क्लिक कर रहा हूँ और text tool पे क्लिक करने के बाद मैं अपने कैनवस के ऊपर या कैनवस से बाहर आप जहाँ भी क्लिक करेंगे आप वहाँ पे अपना कंटेंट राइट कर सकते हैं। सो इसके लिए कंपलसरी नहीं है कि आपने कैनवस के ऊपर ही क्लिक करना है, आप कैनवस से बाहर भी क्लिक कर सकते हैं। सो फॉर बेटर विजिबिलिटी हम अपने कैनवस के ऊपर ही क्लिक करते हैं। तो इसने यहाँ पे एक डमी कंटेंट ऐड कर दिया, that is lorem ipsum. ठीक है, इसके बाद मैं अपने सिलेक्शन टूल पे जा रहा हूँ, मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे आप देखें कि इसने फ़ौरन से इसके हैंडल्स को विजिबल कर दिया जो कि टेक्स्ट में राइट राइट किया था। सो इन हैंडल्स को पकड़ के मैं इस टेक्स्ट को रीसाइज़ कर सकता हूँ और मैं इस टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके इसको मूव कर सकता हूँ, इसकी पोजीशन को चेंज कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे इसको रीसाइज़ करता हूँ इस टेक्स्ट को। सो मैं इसके हैंडल्स के ऊपर अपने माउस को लेके जाता हूँ, कर्सर को लेके जाता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ और इसको रीसाइज़ करता हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको एक गुड प्रैक्टिस बता देता हूँ कि रीसाइज़ अच्छे तरीके से कैसे किया जाता है। सो, अभी मैंने अपने कीबोर्ड से कोई भी बटन प्रेस नहीं किया हुआ, मैं सिंपल माउस से क्लिक करके इसको रीसाइज़ कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करें और अब मैं इसको रीसाइज़ करूं तो आप इसमें डिफरेंस देखेंगे कि शिफ्ट को प्रेस करने से वो इसको इक्वल डायमेंशंस में, इक्वल रेशोज़ में, जो उसकी ओरिजिनल रेशोज़ थी उसमें ही उसको रीसाइज़ कर रहा है। सो अगर मैं शिफ्ट को रिलीज़ करूं, सो अब आप देख सकते हैं कि जब मैं इसको रीसाइज़ करूंगा तो जो ओरिजिनल शेप थी इस कंटेंट की, इस फॉन्ट की, वो पॉसिबल है कि इसकी जो ओरिजिनल शेप है मैं उसको डिस्टर्ब कर दूं। सो गुड प्रैक्टिस क्या है, किसी भी आइकॉन को, किसी भी इमेज को, किसी भी शेप को, किसी भी टेक्स्ट को रीसाइज़ करने के लिए शिफ्ट को प्रेस करें और उसके बाद उसको हैंडल से पकड़ के आप रीसाइज़ कर सकते हैं। सो अगर मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ को देखना चाहूँ तो हमने ये देखा था कि ये जो वर्क स्पेस वाला पैनल है इसमें डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं और इसमें आपको एक प्रॉपर्टी पैनल नज़र आएगा करेक्टर के नाम से। सो अगर मैं इस करेक्टर पे क्लिक करूं और यहाँ से मैं इस टेक्स्ट पे क्लिक करूं तो मैं इस टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ को यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। लेकिन अगर आपने इस टेक्स्ट को सेलेक्ट नहीं किया हुआ और आप फिर यहाँ से प्रॉपर्टीज़ को चेंज करते हैं, सो इस टेक्स्ट पे इन प्रॉपर्टीज़ को चेंज करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि इस टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ चेंज हो तो इसको सेलेक्ट करना ज़रूरी है। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ को यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल हम इसका साइज़ कहते हैं इस वक्त 116.65, अ, पॉइंट्स इसका साइज़ है, तो वी से दैट इसका 125 पॉइंट्स साइज़ कर दे। इसका एक ये तरीका भी है इसको रीसाइज़ करने का, अगर आपको बहुत स्पेसिफिक साइज़ चाहिए अपने कंटेंट का, या आप हैंडल से पकड़ के इसको यहाँ से भी रीसाइज़ कर सकते हैं। सो अगर मैं यहाँ से इसको रीसाइज़ करूँ तो यू विल सी कि प्रॉपर्टीज़ पैनल में मैंने इसको रीसाइज़ किया तो इसने इसका जो साइज़ है उसको अपडेट कर दिया, and that is 79.2295। सो कुछ इस तरह से आप किसी भी टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहते हैं कि जो इसका फ़ॉन्ट है आप उसको चेंज करना चाहते हैं। सो यहाँ पे आप अगर आप देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है बाय डिफ़ॉल्ट मायरेड प्रो, आप जो भी कंटेंट लिखेंगे वो डिफ़ॉल्ट मायरेड प्रो, अ, फ़ॉन्ट फैमिली आपके कंटेंट को असाइन कर दी जाएगी। सो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और मैं कहता हूँ कि मुझे यहाँ पे डिफरेंट फ़ॉन्ट चाहिए जो कि आप इस लिस्ट में से चूज़ कर सकते हैं। There are a number of fonts. तो मैं यहाँ पे एक फ़ॉन्ट चूज़ करता हूँ, दैट इज़ पॉपिंस। तो हम पॉपिंस असाइन करते हैं अपने इस कंटेंट को और इसके बाद हम इस कंटेंट को चेंज करते हैं। सो, इस कंटेंट को चेंज करने के लिए मैं दोबारा से text tool ले रहा हूँ और मैं यहाँ पे आके इसकी सिलेक्शन करता हूँ और इसके बाद अब मैं इस कंटेंट को अपडेट कर सकता हूँ। सो, यहाँ पे हम अपनी कोटेशन लिखते हैं, that is very interesting, when nothing goes right go left. So this is a very interesting and very funny quotation. और हम देखते हैं कि इस कोटेशन को हमने अपने कैनवस के ऊपर किस तरह से एडजस्ट करना है। तो इसको अपने कैनवस पे एडजस्ट करने के लिए डिफरेंट तरह के वेज हैं। एक इसका तरीका तो ये है कि मैं दोबारा से text tool को लूँ और उसके बाद यहाँ पे जैसे कि हमें नज़र आ रहा है कि ये जो राइट का वर्ड है और इसके बाद गो लेफ़्ट है, ये हमारे कैनवस से बाहर जा रहा है। तो जैसे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ करते हैं, बाकी टेक्स्ट एडिटर्स यूज़ करते हैं, तो मैं यहाँ पे बैक स्पेस प्रेस करता हूँ और अपने कीबोर्ड से एंटर प्रेस करता हूँ, तो ये उसने उसको नेक्स्ट लाइन पे मूव कर दिया। एक इसका ये तरीका है इसको नेक्स्ट लाइन पे मूव करने का, लेकिन मैं समझता हूँ कि this is not the right way किसी भी कंटेंट को एडजस्ट करने के लिए उस कैनवस के ऊपर, क्योंकि जब कंटेंट ज़्यादा होता चला जाएगा तो, और अगर आपने कंटेंट को एंटर प्रेस करके एडजस्ट किया हुआ है, so that can create a real trouble for you. So मैं दोबारा इस पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको एक वाइट सर्कल नज़र आएगा। मैं इस वाइट सर्कल के ऊपर डबल क्लिक कर रहा हूँ और अगर आप गौर से देखें तो ये जो वाइट सर्कल था उसने उसको फिल्ड ब्लू में कन्वर्ट कर दिया। इसका मतलब है ये जो हमारा टेक्स्ट था ये एक paragraph टेक्स्ट बन गया। सो, अगर अब मैं इसको रीसाइज़ करूँ, अगर अब आप देखिएगा पहले हम इसको यहाँ से हैंडल से रीसाइज़ कर रहे थे तो ये इसका साइज़ चेंज कर रहा था, लेकिन अगर अब मैं इसको हैंडल से पकड़ के मूव करूँ तो इसका साइज़ चेंज नहीं कर रहा, बल्कि मेरे कंटेंट को एडजस्ट कर रहा है अकॉर्डिंग टू द स्पेस जो कि मैं उसको देना चाहता हूँ। सो अगर आप यहाँ पे देखें आपको एक रेड स्केयर नज़र आएगा। इसका मतलब है कि आपने जो कंटेंट इस बॉक्स में लिखा है there is something missing. So ये जो सिंबल रेड आपको नज़र आ रहा है ये आपको इंडिकेट कर रहा है देयर इज़ समथिंग मिसिंग। तो या तो वो जो मिसिंग पार्ट है वो आप इसको लेफ़्ट साइड पे मूव करके वो सिंबल ख़त्म कर सकते हैं, अपना कंटेंट लेके आ सकते हैं, या हमें क्योंकि इस कैनवस के ऊपर कंटेंट सेकंड लाइन पे प्लेस करना है, सो हम उसको नीचे की तरफ मूव करेंगे इस हैंडल से, तो वो जो हमारा मिसिंग कंटेंट था वो उसने यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया। अब इसका फ़ायदा ये है कि मैं दोबारा से अपने करेक्टर वाले पैनल में जा रहा हूँ और हम इसका साइज़ इंक्रीज़ करते हैं। यहाँ पे हम दोबारा 120 पॉइंट्स लिखते हैं और अगर अब आपने अपने कंटेंट को एडजस्ट करना है, so let's adjust the content, तो हम क्या करते हैं इस कंटेंट को यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं और इसके बाद हम इसके ऑथर का नाम लिखते हैं। सो मैं दोबारा से text tool ले रहा हूँ, मैं दोबारा से अपने कैनवस के ऊपर या कहीं भी क्लिक कर रहा हूँ। सो अब इसने क्या किया, इसने जो लास्ट मैंने टेक्स्ट राइट किया था इसने उसी की प्रॉपर्टीज़ को कॉपी किया और नेक्स्ट टेक्स्ट की लेयर पे उसी स्टाइल को पेस्ट कर दिया। सो यहाँ पे हम ऑथर का नाम लिखते हैं, that is also very interesting, John Mango.
इसको हम थोड़ा सा रिसाइज़ कर लेते हैं, इसको हम नीचे ले आते हैं, यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। इस टेक्स्ट को, इस कंटेंट को हम थोड़ा सा मज़ीद बोल्ड कर लेते हैं। सो जो फॉन्ट फैमिली हम यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर डिफरेंट वेरिएंट्स हैं। So let's go with the bold one. इसका साइज़ हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं। I think this is good, 118 और वी कैन चूज़ 115। और बिटवीन द लाइंस प्रॉपर्टीज़ अगर आप चेंज करना चाहते हैं, so let's move it to 130 points. इसके बाद हम करेक्टर के प्रॉपर्टीज़ पैनल को वापस एडजस्ट कर लेते हैं और मैं यहाँ पे साइड पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद हम इस कंटेंट की बैक साइड पे एक शेप को यूज़ करते हैं। तो मैं अपने लेफ़्ट साइड वाले पैनल में इस रेक्टेंगल टूल को सेलेक्ट कर रहा हूँ और जैसे आप पेंट के अंदर शेप्स को ड्रॉ करते थे, आप बिल्कुल ऐसे ही अपनी शेप्स को ड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि शेप्स, जैसे कि हमने देखा कि शिफ्ट को प्रेस करके जो भी आपका कंटेंट है, जो भी आपका डिज़ाइन एलिमेंट है, अगर आप शिफ्ट को प्रेस करके उसको ड्रॉ करें तो इक्वल डायमेंशंस में आपकी शेप या जो भी आपका कंटेंट है वो इक्वल डायमेंशंस में ड्रॉ होगा या उसको आप रिसाइज़ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो आपका जो कंटेंट था, जो आपने लिखा था, वो आपका डिसअपियर हो गया है। तो उसको सामने लाने के लिए, उसको विजिबल करने के लिए हम देखेंगे, थोड़ा सा लेयर्स पैनल को देखते हैं। तो राइट साइड पे यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पैनल है लेयर्स के नाम से। अगर आपको लेयर्स का ऑप्शन नहीं नज़र आ रहा तो विंडोज़ में जाएं और यहाँ से जाके आप इन लेयर्स को अनेबल कर सकते हैं। सो मैं इस लेयर्स वाले पैनल में जा रहा हूँ और हम इस एरो पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हमने जो जो कंटेंट क्रिएट किया था उसने उसकी अलग से एक लेयर बना दी है। ये हमारी कोटेशन लिखी हुई है, ये ऑथर का नाम लिखा हुआ है और ये जो शेप अभी हमने रिसेंटली ड्रॉ की है। तो हम चाहते हैं कि हमारा जो कंटेंट है वो विजिबल हो। तो यहाँ पे मैं इस कोटेशन को इस रेक्टेंगल से ऊपर मूव करता हूँ और इस ऑथर के नाम को भी इसे ऊपर मूव करता हूँ। जी, तो यहाँ पे हमने अपनी कोटेशन को और अपने ऑथर नेम को इस रेक्टेंगल शेप से ऊपर प्लेस कर दिया। इसका मतलब है कि अब हम इसको देख सकते हैं, लेकिन हम इसको देख इसलिए नहीं सक रहे क्योंकि दोनों का कलर बिल्कुल सेम है। So let's change the colour of the text. तो हम यहाँ पे होवर करते हैं, इस कोटेशन को सेलेक्ट करते हैं और लेफ़्ट साइड पे आपको ब्लैक कलर नज़र आ रहा होगा। तो मैं इस पर डबल क्लिक कर रहा हूँ और मैं अपने ये सर्कल को मूव करता हूँ टुवर्ड्स राइट और इसके बाद मैं इसको ओके कर लेता हूँ। बिल्कुल ऐसे ही मैं अपने ऑथर नेम को सेलेक्ट कर रहा हूँ, मैं इस वाले कलर पे जा रहा हूँ, डबल क्लिक कर रहा हूँ और मैं अपने सर्कल को मूव कर लेता हूँ टुवर्ड्स वाइट कलर और मैं यहाँ से ओके प्रेस कर लेता हूँ। सो, हम इसको कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट लेसन के अंदर, आ, लेकिन मैं चाहूँगा कि एटलीस्ट आप इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। See you in the next lesson. Thank you so much.